नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel में। और दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताने वाली हूँ कि आप घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट किस प्रकार कर सकते हैं। फ्रेंड्स, वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। और अगर आपको मेरी ये वीडियो पसंद आती है तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अब बढ़ते हैं वीडियो की तरफ। अगर आप भी कोरोना के चलते हुए आप हॉस्पिटल में अपना प्रेगनेंसी टेस्ट नहीं करा पा रही है तो आप घर पर ही अपना प्रेगनेंसी टेस्ट कर लें। इससे आपको बहुत ही आसानी होगी। घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट करने से आपको कोई दिक्कत भी नहीं होगी। यह आपके लिए बहुत ही सरल तरीका है घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट करने का। प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए वैसे तो कई तरीके इस वक्त मौजूद है, लेकिन उनके नतीजे कब बेहतर और सही रहेंगे इसके बारे में जानकारी होना भी ज़रूरी है। इसलिए यह पता होना चाहिए कि प्रेगनेंसी टेस्ट आखिर कब और सेक्स के कितने दिन बाद किया जाए। वैसे तो पीरियड नहीं आना प्रेगनेंसी का पहला लक्षण माना जाता है, हालांकि इसकी कई वजह भी हो सकती है। ऐसे में आपको कंफर्म होना चाहिए कि आप प्रेग्नेंट हैं या नहीं। अक्सर महिलाओं के सामने सबसे पहला और बड़ा सवाल होता है कि पीरियड ना आने के कितने दिन बाद टेस्ट किया जाए। साफ तौर पर प्रेगनेंसी का पता तभी लगाया जा सकता है जब महिला के खून में एचसीजी हार्मोन का रिसाव होने लगे। ज़्यादातर महिलाओं में इस प्रोसेस को पूरा होने में छः से सात दिन लग जाते हैं। वहीं एक्सपर्ट यह भी सलाह देते हैं कि अगर आपके पीरियड अब तक रेगुलर रहे हैं तो पीरियड मिस होने के ठीक अगले ही दिन भी आप टेस्ट करा सकती है। जब भी आप प्रेग्नेंट होने का विचार कर रही हो और पीरियड मिस हो तो जल्द से जल्द टेस्ट कर लेना चाहिए या डॉक्टर से मुलाकात करनी चाहिए। हालांकि फिर भी बेहतर और कंफर्म नतीजों के लिए सात दिन तक रुकने की सलाह दी जाती है, क्योंकि इससे पहले प्रेग्नेंट होने पर भी आपको रिजल्ट नेगेटिव ही मिलेंगे। जल्दबाजी में टेस्ट से कभी सही नतीजे सामने नहीं आते हैं। प्रेगनेंसी का पता लगाने के लिए किट का इस्तेमाल किया जाता है। वहीं कुछ घरेलू तरीकों से भी आप प्रेगनेंसी का पता लगा सकते हैं। टेस्ट करने के लिए सुबह के पहले यूरिन को लेने की सलाह दी जाती है। इसके साथ ही अगर आप किट का इस्तेमाल टेस्ट कर रही हैं तो उस पर लिखे निर्देशों का सही से पालन करें, इसमें लापरवाही ना हो, इससे आपको गलत नतीजे भी मिल सकते हैं। अब फ्रेंड्स, मैं आपको बताती हूँ कि प्रेगनेंसी टेस्ट आप घर पर किस प्रकार कर सकते हैं। मैं आपको यहाँ prega news किट की सहायता से आपको प्रेगनेंसी टेस्ट बताऊंगी कि आप किस प्रकार घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट करें, जो कि आपके लिए बहुत ही सरल होगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि मैंने यहाँ prega news किट ले रखा है। इससे आप प्रेगनेंसी टेस्ट बहुत ही आसानी से कर सकते हैं, इसमें आपको कोई दिक्कत नहीं होगी। इसके साथ ही हमें चाहिए हमारा सुबह का यूरिन। ये बात का ध्यान रखें कि आप जब भी प्रेगनेंसी टेस्ट करें तो आपको सवेरे का यूरिन ही लेना होगा, इससे आपका रिजल्ट बहुत ही अच्छे से आएगा। अब फ्रेंड्स आपको सबसे पहले मैं ये बता दूं कि इसमें आपको सारी इंफॉर्मेशन दे रखी है कि आपको इसको किस प्रकार से टेस्ट करना है। ये आपको मेडिकल पर आराम से मिल जाएगी। इसकी प्राइस पचास रुपये है। यह आपको मेडिकल पर बहुत ही आसानी से मिल जाएगी। अब फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ कि ये अंदर से किस प्रकार का निकलता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसमें यह एक किट निकला है और एक ड्रॉप निकली है। इसके साथ ही एक पॉइजन निकला है, यह किट को खराब होने से बचाता है। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि इसमें आपको गोल सा एक घेरा नज़र आ रहा है। आपको करना क्या होगा कि अपने यूरिन में इस तरह से ड्रॉप को डुबोकर और इसमें कम से कम दो बूंदे इसमें अपने यूरिन की डालनी है। इस तरह से आप इसमें डाल दीजिए। इसके बाद में आपको रिज़ल्ट का पता बहुत ही आसानी से चल जाएगा। आपको कम से कम दो या तीन मिनट तक आपको वेट करना होगा। आपको रिज़ल्ट बहुत ही आसानी से नज़र आने लग जाएगा। जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें एक लाइन नज़र आ चुकी है। अब आप अगर थोड़ा और गौर से इसको देखेंगे तो आपको दूसरी हल्की लाइन भी नज़र आने लगेगी। आप जैसा कि आप देख सकते हैं कि इसमें एक हल्की सी लाइन भी आपको नज़र आ रही होगी। अब धीरे धीरे यह तीन मिनट या दो मिनट के बाद में यह बहुत ही ज़्यादा डार्क हो जाएगी। आपको जल्दबाजी बिल्कुल नहीं करनी है, आपको कम से कम थोड़ी देर तक वेट ज़रूर करना पड़ेगा। जैसा कि फ्रेंड्स आप देख सकते हैं कि दो मिनट पूरे हो चुके हैं। अब आप इसमें देख लीजिए कि दो या तीन मिनट के बाद में इसमें किस तरह से आपको बिल्कुल डार्क लाइन नज़र आ रही है। इसका यह पता लगाया जाता है कि ये पॉजिटिव प्रेगनेंसी है।
ये बहुत ही आसान और सरल तरीका है घर पर प्रेगनेंसी टेस्ट करने का। आपको कहीं बाहर जाने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं है, आप घर पर ही इसको बहुत ही आसानी से टेस्ट कर सकती हैं। यह इसमें आपको कोई नुकसान नहीं होगा। अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है तो आप इस तरह से बहुत ही आसानी से प्रेगनेंसी टेस्ट कर सकती हैं। फ्रेंड्स, मैं आपको एक सबसे ज़रूरी बात बता दूं कि प्रेगनेंसी टेस्ट करने के लिए आपको कम से कम सात या आठ दिन का गैप ज़रूर रखना चाहिए। पीरियड के मिस होने के बाद आप कम से कम सात या आठ दिन के बाद में अपना प्रेगनेंसी टेस्ट करें। पर एक बात का और ध्यान रखें कि जब भी आप प्रेगनेंसी टेस्ट करते हैं तो सवेरे की यूरिन से ही करें, क्योंकि उसमें आपको रिजल्ट बहुत ही अच्छा मिलेगा, आपको परिणाम बहुत ही अच्छा मिलेगा और यह आपके लिए बहुत ही अच्छा होगा। इसके अलावा फ्रेंड्स, काफ़ी बार क्या होता है कि कमज़ोरी की वजह से भी पीरियड मिस हो जाता है, पर आप इस बात पर ज़्यादा ध्यान ना दें। अगर आपका पीरियड मिस हो जाता है और अगर रिज़ल्ट नेगेटिव आता है तो आपको थोड़ा इंतज़ार करना होगा। फिर भी अगर आपका पीरियड नहीं आता है तो आपको एक बार अपने डॉक्टर को ज़रूर बताना चाहिए कि आखिर आपका पीरियड आ क्यों नहीं रहा है। डॉक्टर आपकी इस समस्या का समाधान निकालेंगे। वैसे तो फ्रेंड्स, दो या तीन दिन के बाद भी रिजल्ट बहुत ही अच्छे से दिख जाता है। अगर आपको बहुत ही ज़्यादा जल्दबाजी लगी रहती है प्रेगनेंसी टेस्ट करने की तो आप जल्दबाजी भी कर सकते हैं, पर फिर भी आपको इंतज़ार करना होगा। तो देखा फ्रेंड्स आपने, यही थी मेरी आज की वीडियो। उम्मीद करती हूँ आपको मेरी ये वीडियो पसंद आई होगी। अगर आपको वीडियो पसंद आई हो तो प्लीज़ मेरी इस वीडियो को लाइक करें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thank you friends, मिलते हैं अब अगली वीडियो में। तब तक के लिए बाय बाय।